हेलो स्टूडेंट, आज हम आपके सामने जो वीडियो लेकर आए हैं वो है आज आपका इंग्लिश स्पोकन या इंग्लिश का आपका एक क्लास है और ये क्लास आपका basic क्लास है, आप समझ सकते हैं। यहाँ पर आज हम बताएंगे आपको Do and Does का प्रयोग। इसके पहले हमने is M R का प्रयोग, वाज और वर का प्रयोग बता चुका हूँ। तो आज हम बताएंगे Do and Does का यूजेज। Do and Does का यूजेज आप यहाँ पर देख रहे होंगे, तो डू और Does का यूजेज वो भी आपको एकदम देसी भाषा में, एकदम हिंदी भाषा में, यहाँ एग्जाम्पल के साथ एक्सरसाइज भी आपको मिलेगी। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर हम एक एक चीज़ें करके आपको दिखाते हैं और आप एकदम बेसिस से सीखना चाहते हैं तो इस तरह की वीडियो मिलते रहेगी। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और आपके सामने दिखाते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे अगर, तो आपको दिख रहा होगा कुछ पेज। तो आज यहाँ पर हम जो बताएंगे डू और Does में आपको पता है ये टेंस में भी यूज होता है और उसके साथ साथ अगर आप देखेंगे तो डू और Does आपका कुछ एक क्रिया के रूप में भी हम यूजेज कर सकते हैं, मतलब सहायक क्रिया और क्रिया दोनों के रूप में कर सकते हैं काम। इसका हम यहाँ पर पहले पढ़ लेते हैं, कुछ बातें इंपॉर्टेंट दी गई हैं कि Do and Does का प्राथमिक सहायक क्रिया, मैंने बोला ना कि प्राथमिक सहायक क्रिया यानी कि प्राइमरी एक्सिलरी वर्ब्स के रूप में किया जाता है और साथ ही साथ मुख्य वर्ब के रूप में, मतलब आप इसको हेल्पिंग वर्ब के रूप में भी प्रयोग कर सकते हैं, साथ ही साथ इसको पी ए वी के रूप में करते हैं, मतलब प्राइमरी एक्सिलरी वर्ब के रूप में भी कर सकते हैं। तो दो प्रकार का इसका यूजेज होगा, आप पता होगा, अगर आप टेंस पढ़े होंगे तब भी पता होगा। Simple Present Tense में इसको करते हैं, affirmative, negative and interrogative sentence में होता है। जैसे कि आपको पता है, यहाँ पर अगर आप देख रहे हो क्या तुम उसका पता जानते हो, तो ता है ती है ते हैं, ये आपको पता है कि इंडेफिनिट में आता है और उसमें भी आपको Do and Does का यूजेज होता है, वो भी आपको सब्जेक्ट के अनुसार। तो यहाँ पर देखिए do you know his address, तो आपको पता है कि टेंस के हिसाब से भी इसका यूजेज होगा। अगर मैं अपना काम शाम को करता हूँ, मैं अपना काम शाम को करता हूँ, तो यहाँ पर भी देख रहा हूँ ता हूँ, तो ये मतलब ये आपका Simple Present Tense है और Simple Present Tense में आपको डू या Does का यूजेज होगा। अगर आपका निगेटिव एंड इंट्रोगेटिव होगा तो आपको डू या Does का यूजेज होगा। तो डू और Does का यूजेज हम अगर समझते हैं तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ, आप अगर देखते हैं तो एक वचन कर्ता जो होते हैं, कौन, एक वचन, और जो बहुवचन होते हैं ये बहुवचन, एक वचन के साथ आपका लगता है Does, कौन सा लगता है Does, एंड बहुवचन कर्ता के साथ लगता है डू। ठीक है, ये आपके लगते हैं कौन कौन से सेंटेंस में, तो ये आपका निगेटिव सेंटेंस में और उसके साथ साथ इंट्रोगेटिव सेंटेंस में, मतलब इंट्रोगेटिव निगेटिव इसमें भी लगेगा। तो निगेटिव जहाँ होगा, इंट्रोगेटिव जहाँ होगा, वहाँ पर डू और Does का यूजेज आपका Simple Present Tense में होगा। जिससे यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि she does not play cricket.
तो यहाँ पर देख रहे हैं नहीं, नहीं लगा हुआ निगेटिव के लिए, तो निगेटिव के लिए वह क्रिकेट नहीं खेलती है, तो she does not play cricket. और यहाँ पर अगर देख रहे हैं क्या वह अपने घोड़े की सवारी करती है, तो यहाँ पर क्या से स्टार्ट है, मतलब इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। इंट्रोगेटिव सेंटेंस में भी आपका यहाँ पर डज का यूजेज हुआ। और ये एक साथ अगर देखते हैं तो एक वचन बहुवचन का भी समझते हैं, तो यहाँ पर सी एक वचन है, सी एक वचन है, आई बहुवचन है, बहुवचन में देखेंगे तो डू का यूजेज हुआ है। यहाँ पर यू बहुवचन है एंड यहाँ पर भी डू का यूजेज हुआ है। तो इस प्रकार से आप समझ सकते हैं सारी चीज़ों को, कोई आपको यहाँ पर परेशानी नहीं होने वाली है। एक एक करके आप यहाँ पर चीज़ें basic से समझते जाइएगा तो आपको बहुत ही इजी तरीके से समझ में आ जाएगा। देखिए हम इसको और दिखाते हैं, चलते हैं। यहाँ पर और भी आपके एग्जाम्पल्स है और यहाँ पर यूजेड do और डज के बारे में यहाँ पर आप समझते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि डू और डज का प्रयोग, यहाँ पर डज रहेगा, का प्रयोग प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के वाक्यों में मेन वर्ब और हेल्पिंग वर्ब के रूप में किया जाता है। बात वही बार बार बोली जा रही है इसमें कि आपको ये मेन वर्ब और हेल्पिंग वर्ब, मतलब इसको मुख्य क्रिया के रूप में भी कर सकते हैं, मेन वर्ब और हेल्पिंग वर्ब के रूप में भी कर सकते हैं। मेन वर्ब का मतलब आप समझते हैं कि डू माने करना होता है, डू माने क्या होता है, इसका मतलब होता है करना। अगर आपका क्रिया के रूप में करना आ रहा है तब do uses करेंगे, और अगर कन-, मान लीजिए आपका डू आ गया, करना आ गया, वो भी एक वचन के साथ। एक वचन में क्या होता है, कभी-कभी एक वचन में डू को हम यस या यस लगाएँ तो डज बन जाता है। इस प्रकार से हमारा डू और Does uses हो जाता है मुख्य क्रिया के रूप में भी, और साथ ही साथ ही हेल्पिंग वर्ब में तो मैंने बताया ही। तो हेल्पिंग वर्ब में आपको पता है यहाँ पर, जैसे यहाँ पर देखते हैं कि मैं अपना काम समय पर करता हूँ, तो आप समझ सकते हैं यहाँ पर करना है, यहाँ पर क्या है करना। तो आप ये देख रहे हैं तो ये आपका अफर्मेटिव है, अफर्मेटिव में do Does नहीं लगता है इंडेफिनिट में, बट यहाँ पर डू का यूजेज हो रहा है किसके रूप में, यहाँ पर मुख्य क्रिया के रूप में यूजेज है। मैंने बोला ना हेल्पिंग वर्ब डू और डज का प्रयोग, Do and Does ka prayog कब होगा, मैंने बोला ना ये होता है आपका निगेटिव सेंटेंस में। किस में होता है, ये आपका निगेटिव सेंटेंस में होता है, उसके साथ ही साथ आपका इंटरोगेटिव सेंटेंस में होता है। तो यहाँ पर देख रहे हैं तो ना तो इंटरोगेटिव है ना तो निगेटिव है, बट यहाँ पर यूज है। इसका मतलब ये एक सहायक क्रिया वाला यूजेज नहीं है, ये आपका मुख्य क्रिया वाला यूजेज है। यहाँ पर देखेंगे तो मुख्य क्रिया के रूप में करना, करना मतलब डू, तो डू का यूजेज हुआ है इस प्रकार से। तो I do my work on time. अगर हम अगला देख रहे हैं तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा कि he does his work at seven A M, मतलब यहाँ पर डज आपका सहायक क्रिया के रूप में नहीं, ये मुख्य क्रिया के रूप में है। मुख्य क्रिया के रूप में देखते हैं तो काम करना, करना क्या किसका मतलब होता है, डू का मतलब। और जब एक वचन हो तो हमारा एस या एस लग जाता है, तो एस एस लग जाएगा तो हमारा ये डज में रूप कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये हमारा डज है। तो he does his work at seven P M A M. तो यहाँ पर भी ऐसे है कि देखते हैं अगर हम आपके भाई को आमंत्रित करना, आमंत्रित नहीं करते हैं तो करना के लिए हमारा यहाँ पर डू यूज हुआ है। सेम ऐसे ही अगर हम देखते जाएं तो और भी यहाँ पर सेंटेंसेस है, यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर they do not have enough time, मतलब उसके पास पर्याप्त समय नहीं है, उसके पास पर्याप्त समय नहीं है। अब यहाँ पर आपको एक बात कंफ्यूजन में डाल रही होगी कि सर यहाँ पर तो करना भी नहीं है, डू माने करना होता है, तो यहाँ पर करना भी नहीं है, पर यहाँ पर डू क्यों यूजेज है, यहाँ पर डू क्यों यूजेज है यहाँ पर, तो यहाँ पर डू इसलिए यूजेज है कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि उसके पास पर्याप्त समय नहीं है, मतलब यहाँ पर किसी के पास कोई टाइम हो या कुछ भी बात हो रही हो तो इसके लिए आपको तो तब यूजेज हुआ है। वैसे अगर यहाँ पर भी देखना चाहते हैं तो क्या आप अपना कमरा साफ करना चाहते हैं, साफ करना एक ही मतलब होता है, साफ करना का एक ही मतलब होता है, लेकिन यहाँ पर जो यूजेज हुआ है अगर आप देख रहे होंगे तो ये आपका यहाँ पर आप देख रहे हैं ना निगेटिव के रूप में हुआ था, लेकिन यहाँ पर आपका इंट्रोगेटिव के रूप में हुआ है। ये किसके रूप में हुआ, ये आपका निगेटिव के रूप में हुआ है, ये आपका निगेटिव के रूप में हुआ है, बट इसमें आपका इंट्रोगेटिव के रूप में हुआ है। किसके रूप में, इंट्रोगेटिव के रूप में। तो ये दोनों यूजेज आपको पता हो गए कि हमें do does कब यूज करना है। उसके बाद हम चलते हैं आगे और क्या-क्या यूजेज होते हैं देखते हैं। सेम ऐसे ही देखते हैं यहाँ पर भी। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे डज यानी इंट्रोगेटिव, यहाँ पर डज बीच में आया है, ये वाई आया है, लेकिन वाई है तो इंट्रोगेटिव चिन्ह देखिए इंट्रोगेटिव। यहाँ पर देखे हैं do not मतलब डोंट, ये निगेटिव। इसी तरीके से Does not ये भी निगेटिव, और ये दोनों क्या थे इंट्रोगेटिव, ये दोनों क्या थे इंट्रोगेटिव, ये क्या थे इंट्रोगेटिव। बात समझिए। और यहाँ पर भी इंट्रोगेटिव, ये कौन सा इंट्रोगेटिव, ठीक है। अब एक एक करके अगर आप देखते जाएंगे तो सभी आपको पता चल जाएगा, ठीक है। और हम देखते हैं यहाँ पर आगे चलते हैं, Do and does के रूल्स आपके क्या क्या और हो सकते हैं। डू का प्रयोग ऑक्सिलरी वर्ब तथा मेन वर्ब के रूप में भी सेकंड पर्सन प्रोनाउंस या थर्ड पर्सन प्लूरल प्रोनाउन या फर्स्ट पर्सन आपका प्रोनाउन के साथ होता है। डू का प्रयोग बहुवचनकर्ता सब्जेक्ट के साथ भी होता है। जैसे हम शाम को क्रिकेट नहीं खेलते, हम शाम को क्रिकेट नहीं खेलते, तो do we do not play cricket in evening. तो आप यहाँ पर सहायक क्रिया के रूप में यूज देख रहे हैं ना, किसके रूप में, सहायक क्रिया के रूप में। तो मैंने यहाँ पर सीधी सीधी बात पहले ही बता दी कि सहायक क्रिया और मेन वर्ब के रूप में होगा बहुत सारे हैं। मैं रात में अपनी कार नहीं चलाता हूँ, we do not drive my car at night. तो यहाँ पर do not देखिए, यहाँ पर सहायक क्रिया के रूप में हेल्पिंग वर्ब के रूप में हुआ है। मेरे द्वारा यहाँ हर रोज हर रोज किया जाता है, I do it every day, I do it every day.
हम इसे सोमवार को करते हैं, हम इसे सोमवार को करते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे तो सारी चीज़ें आपको एक बार में ही बता दी गई हैं, तो वही चीज़ें बार बार आ रही हैं बस, और कुछ भी नहीं है। सेम ऐसे ही चीज़ें हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर भी डज का भी प्रयोग वैसे ही है। कभी कभी यहाँ पर डज देखिए मेन वर्ब के रूप में हो रहा है तो थर्ड पर्सन सिंगुलर प्रोनाउन के साथ हो रहा है। जैसे देखते हैं उसे शतरंज खेलना पसंद नहीं है, तो Do not यहाँ पर देखिए आपका क्या है, ये देख रहे हैं तो आपका यहाँ पर आपका डज का यूजेज हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर भी वह यहाँ बार बार नहीं आती, तो वह के साथ आपका Does not. इसी तरीके से मार्च में यहाँ बारिश नहीं होती, जो यहाँ पर थर्ड पर्सन जैसे होता आपका यहाँ पर इट के साथ भी डज का प्रयोग हुआ है। तो इसी तरीके से आपका यूजेज होते रहेंगे, तो आप समझ सकते हैं। एक एक चीज़ अगर समझना चाहें, यहाँ बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। और यहाँ अफर्मेटिव Do Does का प्रयोग सेम वैसे ही सारा स्ट्रक्चर है कि वह अपना काम करता है, ही Does his work, मतलब आपको पता हो गया कि ये यूजेज हैं। निगेटिव है, निगेटिव बाद इंट्रोगेटिव है, इंट्रोगेटिव यस आर नो टाइप, सभी चीज़ें यहाँ पर आप एकदम आराम से समझ सकते हैं। अब रही बात आपको समझाने की, तो मैं एक बार फिर से आपको समझाता हूँ, बारीकी समझिएगा। मतलब डू जो है और आपका डज जो है, डू और डज जो है, इनका यूजेज हम कब कब करेंगे, तो यहाँ पर हम बता रहे हैं। सबसे पहली बात, इसका यूजेज हम अगर टेंस में है, यानी कि प्रेजेंट, किसमें, present indefinite, present indefinite, present indefinite tense, present indefinite tense इसमें है, तो आपको पता होना चाहिए कि किसमें यूजेज होगा। ये यूजेज होगा आपका निगेटिव में, किसमें यूजेज होगा, निगेटिव में, और दूसरा आपका इंटरोगेटिव में, किसमें, इंट्रोगेटिव में, ठीक है। तो दो में यूजेज होगा, ठीक है, बात समझ गए। इंट्रोगेटिव और निगेटिव में आपका डू और डज का यूजेज होगा, तब आपका जब प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का मतलब है कि जिस वाक्य के अंत में आपका क्या आए, ता है आए, ता है, उसके बाद ती है, उसके बाद ते है, उसके बाद ती है, कुछ ऐसे ही आए तब, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए ये हो गया। उसके बाद आगे आपका कौन सा यूजेज आता है Do Does का। Do Does का अलग यूजेज जो आता है वो आता है आपका, ये किसके रूप में है, ये हेल्पिंग वर्ब के रूप में है। किसके रूप में, ये हेल्पिंग वर्ब के रूप में है। हेल्पिंग वर्ब मतलब सहायक क्रिया के रूप में। मेन वर्ब के रूप में आता है, फिर मेन वर्ब के रूप में आता है कब, मेन वर्ब के रूप में आपको आएगा जब आपका डू माने करना आएगा तब, डू माने करना आएगा तब, किसके मतलब, डू माने जब करना के रूप में रहे तब, डू माने करना, ठीक है, या डू माने करता था, यानी डज माने करता था, करता, करता मतलब सॉरी करता है।
ये होगा। वो भी आपका, ये आपका बहुवचन के रूप में होगा। डू आपका यहाँ पर क्या होगा, ये बहुवचन के रूप में होगा। और उसके बाद Does आपका एक वचन के रूप में होगा। किसके रूप में, एक वचन के रूप में। तो ये चीज़ आपको समझ लेना है पहले कर्ता, ये दोनों होंगे आपके नाउन के साथ, और ये कर्ता आपको समझ लेना। बारीकी से इन सारी चीज़ों को समझेंगे तो आपको कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। तो basic चीज़ें जो भी थी यहाँ पर बताइए, डू और Does का कब यूज होगा, टेंस में यूजेज होगा और दोनों टाइप से यूजेज होगा, एक सहायक क्रिया एक मुख्य क्रिया के रूप में। तो डू और Does का यूजेज अगर ढंग से समझ लेते हैं तो आप आराम से पकड़ लेंगे। और ये चीज़ें आपको अगर समझ में आती हैं कि आपको जो कोई भी निगेटिव हो तो आपको बीच में यहाँ नाट की चीज़ें आती हैं, और इंट्रोगेटिव हो तो सहायक क्रिया जो होती है, जो कि एक्सिलरी वर्ब होती हैं या हेल्पिंग वर्ब होती हैं, ये हमारे आगे चली जाती हैं। ये बात को आपको समझना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारे एग्जाम्पल भी हैं, अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। इस, इसको आप लगाइएगा घर पर, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। यहाँ पर इंट्रोगेटिव के कुछ हैं आपके, इंट्रोगेटिव के भी हैं। यहाँ पर क्या तुम गांव नहीं जान नहीं जाते हो, तो यहाँ पर देख लीजिए डू आपका यूजेज हो गया। यहाँ पर क्या वह आदमी नहीं, तो क्या से शुरू है, यहाँ प्रश्नवाचक है तो इसका मतलब Does हो गया। अब यह आदमी आपका क्या है, एक वचन है। उसके बाद यहाँ पर देखें क्या अध्यापक गणित नहीं पढ़ाते हैं, तो यहाँ पर देखिए अध्यापक जो है एक वचन है इसलिए Does लगा है। क्या राजा अपनी सेना को, तो राजा क्या है, एक वचन है, तो राजा के लिए Does लगा हुआ है। इसी तरीके तुम क्या है, बहुवचन है, इसके लिए डू लगा है। तो सेम प्रोसेस वही है जो हमने बताया। तो अगर आप चीज़ें समझ गए होंगे तो आपको समझ, मैं छोटा सा वीडियो इसको करूं ताकि बड़ा वीडियो हो जाता है तो कोई देखता नहीं है, इसलिए मैं इस वीडियो को छोटा सा करूं। और सारी चीज़ें वैसे भी basic से मैंने बता भी दी हैं। यहाँ कुछ एग्जाम्पल्स हैं, इनको आप एग्जाम्पल्स को प्रैक्टिस करिएगा, इनका हिंदी इंग्लिश आप बना करके ट्राई करिएगा, ठीक है। तो बातों को अगर समझ गए हो तो आप इस तरीके की यूजेज पढ़ने के लिए हमारे चैनल्स पर स्टे हो जाइए। यहाँ पर आपको प्लेलिस्ट मिलेंगी, तीन प्लेलिस्ट मिलेंगी, आप तीनों प्लेलिस्ट चेक कर लेना। एक आपको मिलने वाली है इंग्लिश फॉर ऑल, एक मिल, मिलने वाली है आपको इंग्लिश फॉर ऑल, इसको चेक कर लीजिएगा। दूसरी आपको यहाँ पर मिलेगी क्या, spoken English free class, spoken English free class, एक ही हो जाएगी। एक आपको तीसरा पहला जो आपका मिलेगा, एक मिलेगा आपका English, English writing and reading and writing skill, ये हो जाएगा। और एक आपका यहाँ पर मिलेगा, वो मिलेगा आपको, अगर क्लास वाइज है तो क्लास वाइज अलग से रहेंगी प्लेलिस्ट, लेकिन उसके बाद एक क्लास एक वीडियो, मतलब एक प्रकार की और वीडियो है जिसको बोलते हैं टेंस, क्या, tense free class, free class. ये आपका इतनी प्लेलिस्ट है इंग्लिश रिलेटेड, अगर आप देखेंगे तो पक्का आपको आपकी मन की चीज़ें आपको मिल जाएंगी। तो ट्राई करिए और समझिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए आप स्टे रहिएगा हमारे चैनल पर। छोटी छोटी बारीकी चीज़ें यहाँ पर बताते चलेंगे कि आपको कब कब क्या क्या यूजेज करना है। आराम से सारी चीज़ें समझिएगा और अगर बारीकी से सारी चीज़ों को समझ जाएंगे तो कभी भी आपको दिक्कत नहीं होने वाली है। ये चीज़ें आप एकदम ध्यान रखना। थोड़ा सा अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है, मैंने माइक को सामने रखा इसलिए कि ताकि आवाज़ को क्लियर सुनाई दे। आवाज़ में ही सारी दिक्कत हो जाती है, किसी को अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैंने माइक को सामने रखा। तो ये स्टैंड पर मैंने माइक को सेट किया है। अगर अच्छा लग रहा हो, आवाज़ में कोई दिक्कत ना हो, ठीक ठाक हो, तो कहना कि सर ठीक है, कोई दिक्कत हमें इससे नहीं हो रही है। ओके, मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए आप हमें दीजिए और हमारे Techno plus जी चैनल पर। ओके, चलिए।